नेहा के किचन में आप लोग का स्वागत है। I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं मखाने का खीर की रेसिपी लेके आ गई हूँ, जो बहुत हेल्दी और बहुत टेस्टी होता है। कढ़ाई में ऐड किए हैं वन स्पून घी। एक बाउल से थोड़ा सा कम ऐड करेंगे मखाना। अच्छे से भून लेंगे, रोस्ट कर लेंगे। यहाँ कुछ ड्राई फ्रूट है, जैसे काजू है, बादाम है, पिस्ता है। चलिए चेक कर लेते हैं। एक से डेढ़ मिनट और भून लेंगे मखाना को। अच्छे से हो गया है, ऐसे चेक करने पे पता चल जाता है। सेम कढ़ाई में ऐड की हूँ मैं दो कप दूध। दूध को 10 से 15 मिनट अच्छे से पकाएँगे। यहाँ मिक्सी के जार में लेके अच्छे से इसका दरदरा सा पाउडर बना लेना है। बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनाना है। आप लोगों से एक प्यारी सी रिक्वेस्ट है, अगर मेरी वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगती है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। चलिए दूध को देख लेते हैं, अच्छे से उबाल आने लगा है। मलाई देखिए कि कितनी मोटी जम गई है। चारों तरफ़ से चला के और इसको 10 से 15 मिनट पकाएँगे दूध को। जब दूध पकेगा 10 से 15 मिनट तो गाढ़ा होगा तो खीर आपका बहुत अच्छा बन के तैयार होगा। आप लोग इस रेसिपी से एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। चलिए जो मखाना मैं दरदरा पाउडर बनाई थी उसको ऐड करेंगे। व्रत में खाने में आपको बहुत ज़्यादा ये मतलब हेल्प करता है मखाने का खीर। यहाँ पे जो ड्राई फ्रूट चॉप की थी वो ऐड कर दी, बादाम, किशमिश और पिस्ता। तो व्रत में इसको खा के एनर्जी भी आप, एनर्जी बहुत महसूस होता है। एक बाउल खा लो तो फुल एनर्जी आ जाता है मखाने का खीर खा के, क्योंकि ये कैल्शियम से भरपूर होता है। अच्छे से देखिए पकने लगा है। इसमें इलायची पाउडर हाफ़ स्पून ऐड किए हैं, इससे बहुत अच्छा स्वाद आता है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए गाढ़ा होने लगा। तो इस तरीके से बनाएँगे तो आपका टाइम भी बचेगा और खीर आपका बन के बहुत अच्छा तैयार होगा। यहाँ मैं छः से सात स्पून ऐड की हूँ चीनी। आप टेस्ट, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करिएगा, कम ज़्यादा कर सकते हैं। मिश्री भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, ये आपकी चॉइस है। देखिए गाढ़ा होने लगा है। ऐसे चलाते हुए दो चार मिनट और पकाएँगे। दस मिनट बाद चलिए चेक करते हैं। देखिए कैसे मलाई जम गई है और बिल्कुल रबड़ी के फॉर्म में बन के तैयार हुआ है। अब कर लेते हैं प्लेटिंग। आप लोग बता, देख के बताना कि खीर कैसा बना था। बहुत डिलीशियस, बहुत टेस्टी बन के तैयार हुआ था। गार्निश करेंगे बादाम और काजू और पिस्ता से।
देख के बताइएगा आप लोगों को कैसा लगा मेरा ये वीडियो। बिल्कुल रबड़ी जैसे लग रहा है ना। इस रेसिपी से एक ट्राई तो बनता है। Thanks for watching.